तो अब बात करते हैं कि किस तरह से अपन अपने डेटाबेस के अंदर डेटा को सेव कर सकते हैं। लाइक इस एप्लीकेशन में आप लोग देख सकते हैं कि अपने पास एक रेस्टोरेंट है एंड अपने को उस रेस्टोरेंट का नेम भी सेव कराना है, उसके रिव्यूज़ हो गए, वो कौन से रीजन से है, कौन से सिटी में है, उसकी प्राइसिंग हो गई, और अगर मैं रेस्टोरेंट पेज पे आऊँ देन मेरे पास उसका कुछ डिस्क्रिप्शन है, कुछ फोटोज़ एंड रिव्यूज़ जो कि अपन थोड़ी देर बाद में देखेंगे। मेन्यू के अंदर आऊँ तो वो पर्टिकुलर रेस्टोरेंट के मेन्यू में क्या क्या आइटम्स हैं वो सब आप अपने को डिफाइन करने हैं सबसे पहले tables के अंदर, देन अपन उसके अंदर डेटा ऐड करना स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल स्ट्रक्चर जानते हैं कि किस तरह से अपन डेटा को डिफाइन करेंगे। लाइक like यहाँ पर मैं क्रिएट करूँगा एक रेस्टोरेंट नाम की टेबल एंड उस टेबल के अंदर मैं कुछ कॉलम्स क्रिएट करूँगा, ठीक है। और पर्टिकुलर कॉलम के लिए मेरे पास अपना अपना एक डेटा होगा। लाइक मैं first of all column create करूँगा आईडी एंड मैं डिफाइन कर दूंगा कि ये होगा एक इंटीजर, तो यहाँ से मुझे इसकी आईडी मिल जाएगी। नेक्स्ट मैं करूँगा मेन इमेज, जो रेस्टोरेंट की मेन इमेज होगी उसका डेटा इसमें आके सेव हो जाएगा। रेस्टोरेंट के डिस्क्रिप्शन अपन यहाँ सेव कर लेंगे एंड रेस्टोरेंट की जो इमेजेस हैं वो अपन इसके अंदर सेव कर लेंगे। लाइक यहाँ पर आप जो इमेजेस देख पा रहे हैं इन सभी इमेजेस का URL as a array, as a array of string हम उसके अंदर सेव कर लेंगे। अगेन आफ्टर अपने रेस्टोरेंट का ओपनिंग टाइम क्या होगा एंड क्लोजिंग टाइम क्या होगा, इन दोनों को भी अपन एज अ स्ट्रिंग सेव करेंगे। अपन डेट टाइम भी सेव कर सकते हैं बट करेंटली अपन स्ट्रिंग सेव करेंगे। स्लग भी अपन यहाँ पे सेव करेंगे, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप लोग स्लग नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, जब अपन ने डायनेमिक राउट्स को क्रिएट किया था फॉर रेस्टोरेंट, देन अपन ने स्लग नाम का एक फोल्डर बनाया था। तो हर रेस्टोरेंट का अपना अपना एक अलग स्लग होगा जो भी अपन डेटाबेस में सेव करेंगे एंड एटलीस्ट उसकी जो लास्ट प्राइसिंग है वो अपन सेव करेंगे कि रेस्टोरेंट की प्राइसिंग क्या होने वाली है। अपने पास अब एक और टेबल होगी जो भी फॉर आइटम्स। अब आइटम्स के अंदर हम रेस्टोरेंट के रेस्टोरेंट के पास जितने भी तरह के मेन्यू आइटम्स हैं उन सभी को सेव करेंगे। यहाँ पर आइटम्स के मेरे पास एक आइटम है जिसमें उस अपन सबसे पहले उसकी आईडी सेव करेंगे कि उस पर्टिकुलर आइटम की क्या आईडी है, उसका नाम क्या है, उसकी प्राइसिंग क्या है एंड थोड़ा बहुत उस आइटम का डिस्क्रिप्शन भी अपन उसमें सेव करेंगे। नाउ अब अपने को रिलेट करना होगा कि कौन से रेस्टोरेंट के पास कौन से आइटम्स हैं। लाइक एक रेस्टोरेंट के मेन्यू में ट्वेंटी आइटम्स हैं, तो आइटम्स नाम के इस टेबल के अंदर जो वो जो आइटम्स रखे हुए हैं उनको अपने को यहाँ पे रिलेशन देना होगा। तो अपन ने उस एसक्यूएल क्रैश कोर्स के अंदर पढ़ा था कि अपन वन टू मैनी रिलेशन यहाँ पे स्टैब्लिश कर सकते हैं, यानी कि एक वन रेस्टोरेंट के पास मैनी आइटम्स हो सकते हैं दूसरी टेबल के, एंड एक आइटम सिर्फ एक ही रेस्टोरेंट को यहाँ पे बिलोंग कर सकता है। तो कुछ इस तरह के अपन रिलेशन स्टैब्लिश करने के लिए सिंपल सा एक और कॉलम यहाँ पे क्रिएट करेंगे जिसको नाम देंगे रेस्टोरेंट आईडी एंड यहाँ पर अपन उसका इस फॉरेन यहाँ पर अपन फॉरेन की सेव कर लेंगे जो कि होगी अपनी प्राइमरी की रेस्टोरेंट की। यहाँ पे जो भी आईडी रेस्टोरेंट की होगी उसे अपन यहाँ पे सेव कर लेंगे as a foreign key. Now अपने पास दो tables और होंगी और वो होंगी अपने पास for location and for region. Like उस पर्टिकुलर रेस्टोरेंट की लोकेशन क्या है। वेल, मान लीजिए अपन मैकडोनल्ड्स का यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं, तो मैकडोनल्ड्स एक अमेरिकन बेस्ड रेस्टोरेंट है।
अब मैकडोनल्ड्स की अलग अलग फ्रेंचाइजीज हो सकती हैं एंड हर लोकेशन को उसकी फ्रेंचाइजी अलग अलग हो सकती है। Like in Delhi and in Jaipur वो उसकी लोकेशन हो गई एंड वो अमेरिका को बिलोंग करता है, वो अपना रीजन हो गया। अब हर लोकेशन में सिर्फ एक ही रेस्टोरेंट हो सकता है, तो यहाँ पर भी अपन one to many relationship establish कर सकते हैं कि वो पर्टिकुलर जो रेस्टोरेंट है उसकी लोकेशन क्या है एंड वो कौन से रीजन को बिलोंग करता है। तो वो अपन कुछ इस तरह से स्टैब्लिश कर सकते हैं। यहाँ पर लोकेशन आईडी होगी अपनी फॉरेन की, जो कि होगी primary key of location, and again जो रीजन की होगी वो होगी अपनी प्राइमरी की ऑफ रीजन। तो ये अपना एक बहुत ही सिंपल सा टेबल स्ट्रक्चर रहेगा जिसमें अपन इन सब में डेटा डिफाइन करेंगे। हालांकि हाँ, अभी तो बहुत डेटा यहाँ पे डिफाइन करना है, लाइक रिव्यूज़ अपन ने मिस कर दिए और भी कई तरह के डेटा, पर वो अपन बाद में डिस्कस करेंगे। पहले इस डेटा सेट को इस डेटा सेट को मॉडल करते हैं एंड इसके अंदर डेटा फिल करना स्टार्ट करते हैं। मैं आ गया हूँ अपने वी एस कोड के अंदर एंड फर्स्ट ऑफ ऑल जो मैं टास्क करूँगा वो आऊँगा गिट के अंदर एंड जितने भी चेंजेस मैंने लास्ट टाइम Prisma को इनिशिएट करने के लिए किए थे उन सभी को ऐड करके यहाँ पे कमेंट दे दूंगा लाइक ऐड Prisma, जिससे मुझे ध्यान रहे कि लास्ट टाइम जिसमें मैंने कॉपी की थी वो Prisma के लिए था। सारी फाइल्स अब इसमें सेव हो गई है। अब मेरे पास अगेन एक फ्रेश कॉपी है, मैं सभी फोल्डर्स को बंद कर देता हूँ एंड अब एस आर सी फोल्डर को बंद करके मैं आपको लेके चलता हूँ Prisma फोल्डर के अंदर, जिसके अंदर अपने पास स्कीमा डॉट Prisma फाइल है। इसी फाइल के अंदर स्टार्टिंग में हम मॉडल को डिफाइन करेंगे, पोस्टग्रेस को बताएंगे कि हमारा डेटा किस तरह से स्ट्रक्चर होगा एंड इस बार एसक्यूएल में नहीं, इस बार हम Prisma में करके दिखाएंगे। वेल, अगर यही काम अपने को with the help of SQL tables करना होता तो देखिए किस तरह का कॉम्प्लेक्स अपने को क्वेरी लिखनी होती। अपने को कुछ इस तरह का एसक्यूएल क्वेरी लिखनी होती जिसमें अपने को टेबल का नेम एंड कॉलम्स और उनका डेटा टाइप डिफाइन करके उस क्वेरी को एग्जीक्यूट करना होता, तब जाके अपने डेटाबेस में वो मॉडल क्रिएट होता। पर with the help of ORM अपने को ये कोड लिखने की जरूरत नहीं है, अपन बहुत ही जावास्क्रिप्ट की वे में इसको कर सकते हैं। नाउ अगेन, या तो आप लोगों को Prisma आता होगा और अगर नहीं आता है तो ये थोड़ा सा आपके लिए अलग सा सिंटैक्स होगा, थोड़ा हट के सिंटैक्स होगा, बट स्टिल ये जावास्क्रिप्ट को बहुत ही ज़्यादा यूज़ करता है, तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ आ जाएगा। बस आपको थोड़ा सा फोकस देना है और चीज़ों को अडॉप्ट करना है, समझने की कोशिश करनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल अपन अपने रेस्टोरेंट मॉडल को डिफाइन करते हैं। जैसा रेस्टोरेंट मॉडल अपने पास यहाँ पर है, इसमें आईडी, मेन, डिस्क्रिप्शन, इन सारी चीज़ों को चलिए वहाँ पे Prisma में डिफाइन करते हैं। आप नोट्स ले सकते हैं, मैं आपको छोटे से एक अलग सिंटैक्स से इंट्रोड्यूस करवाता हूँ। एक टेबल को क्रिएट करने के लिए हमें Prisma में एक कीवर्ड मिलता है, वो है मॉडल। जैसे ही मैं मॉडल कीवर्ड का यूज़ करूंगा, अब मैं टेबल का नाम दे सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे टेबल का नाम दे देता हूँ, मैं यहाँ पर दे देता हूँ रेस्टोरेंट। तो जैसे मैं यहाँ पे रेस्टोरेंट दूंगा, अब मेरे पास रेस्टोरेंट नाम की एक टेबल आ गई। मैं यहाँ पे सिंपल से अपने कर्ली ब्रैकेट्स लगाऊंगा एंड इसके अंदर सबसे पहले मुझे डिफाइन करनी है आईडी, तो मैं यहाँ पे आईडी डालूंगा एंड देन मुझे इसका टाइप डिफाइन करना होगा। तो यहाँ पर मैंने किया किया model restaurant and now curly brackets के अंदर मैंने यहाँ पे डाला आईडी कि मेरे पास एक आईडी है, सबसे पहले मुझे आईडी डिफाइन करनी है। देन मुझे यहाँ पे अपने टैब को प्रेस करना है। अब आपके टैब की साइज कितनी भी हो सकती है, यहाँ पे मैं स्पेसिंग टू यूज़ कर रहा हूँ, यानी मैं अगर एक बार टैब दबाऊंगा तो मुझे टू स्पेस की स्पेसिंग मिलेगी। आपके पास चार भी हो सकती है, दैट्स कंप्लीटली फाइन, आप उसको प्रीटियर से बाद में फॉर्मेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टैब प्रेस करूंगा एंड देन मुझे डिफाइन करना है कि इस आईडी का टाइप क्या होगा।
तो यहाँ पे मैं डिफाइन कर देता हूँ कि ये एक इंटीजर टाइप होगा। लाइक आप देख सकते हैं मुझे इंटेलिजेंस भी मिल रही है, तो मैं यहाँ पे इंट टाइप कर देता हूँ एंड अब रेस्टोरेंट मॉडल को पता चल गया कि आईडी होगी और वो एक इंटीजर होगा। अगेन मैं यहाँ पे टैब प्रेस करता हूँ एंड मैं इसको बता देता हूँ कि बाय डिफॉल्ट इसको डिफाइन करता हूँ कि ये मेरी प्राइमरी की होगी। इसके लिए मैं एट द रेट आईडी यहाँ पे से दूंगा एंड नाउ इस मॉडल को पता चल जाएगा, postgreSQL को पता चल जाएगा कि आईडी हमारी प्राइमरी की होने वाली है। अगेन मैं टैब प्रेस करूंगा एंड ऐसे ये भी बता देता हूँ कि ये डिफॉल्ट हो, क्योंकि हम बार बार मैनुअली नहीं बताने वाले, मैनुअली भेजेंगे नहीं कि इस पर्टिकुलर रेस्टोरेंट की आईडी ये होगी, वो खुद ऑटोमेटिक उसको बाय डिफॉल्ट एक आईडी दे दे। तो यहाँ पे मैं एट द रेट डिफॉल्ट डाला एंड इसके अंदर मैं एक फंक्शन कॉल करता हूँ, वो है ऑटो इंक्रीमेंट। अब देखिए होगा क्या, इससे ये होगा कि जब मैं रेस्टोरेंट नाम के टेबल के अंदर जब मैं एक नई रो के अंदर डेटा डालूंगा तो उस डेटा को ऑटोमेटिकली postgreSQL एक आईडी प्रोवाइड कर देगा। एंड लास्ट टाइम जो आईडी थी, मान लीजिए उसके ऊपर लास्ट जो रो थी उसकी आईडी थी 55, देन जो नेक्स्ट रो अपन एंटर करेंगे उसको बाय डिफॉल्ट वो आईडी दे देगा 56। तो अपने को खुद से डिफाइन करने की जरूरत नहीं है कि इस पर्टिकुलर जो रेस्टोरेंट है इसकी आईडी क्या होगी, postgreSQL खुद से हैंडल कर लेगा। तो चलिए कुछ इसी तरह से अपने बाकी के कॉलम्स को भी डिफाइन कर लेते हैं। नाउ मुझे चाहिए नेम, तो मैं अभी टाइप करूंगा नेम। अगेन मुझे एक टैब दबाना है एंड अपनी टाइप प्रोवाइड कर देनी है। तो मेरा नेम होगा एक स्ट्रिंग, ये डिफाइन हो गया। नेक्स्ट मुझे चाहिए मेन इमेज, तो मैं करता हूँ मेन इमेज एंड ये भी मेरी होगी एक स्ट्रिंग, तो मैं यहाँ पे स्ट्रिंग पास कर देता हूँ। अब डेटाबेस को पता चल जाएगा कि ये भी एक स्ट्रिंग होगी। ऐसे ही अपन अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन सेव करा लेते हैं। लाइक मैं करता हूँ डिस्क्रिप्शन एंड ये भी होगा हमारा एक string. Alright, same in the way मैं यहाँ पे सेव करा लेता हूँ अपनी इमेजेस, या फिर पहले अपन डिफाइन कर लेते हैं लाइक ओपन टाइम, मैं कर देता हूँ ओपन टाइम, ये भी अपनी एक स्ट्रिंग होगी। ऑलराइट, क्लोज टाइम, ये भी अपनी एक स्ट्रिंग होगी। वेल मेजोरिटी टाइप्स यहाँ पे स्ट्रिंग ही होंगी, बाकी डेटा टाइप्स को अपन यूज करते हैं। और एक बहुत अच्छी चीज़ है, अगर आप कॉलम के अंदर एक कॉलम क्रिएट करें जो कि होगा क्रिएटेड एट, इस कॉलम से अपने को ये पता चल जाएगा कि ये रेस्टोरेंट कब क्रिएट हुआ था। वेल, इसको मैं दे देता हूँ डेट टाइम। अब क्या होगा कि जब भी ये रेस्टोरेंट क्रिएट होगा उस पर्टिकुलर क्रिएशन के टाइम पे जो डेट होगी और जिस टाइम पे ये रो क्रिएट हो रहा है उस टाइम का एक स्नैपशॉट यहाँ पे सेव हो जाएगा, मतलब उस वो टाइम यहाँ पे सेव हो जाएगा। तो अपन इस चीज़ को भी कैसे डिफाइन करेंगे, यहाँ पे मैं एट द रेट लगा के डिफॉल्ट लगाऊंगा, इससे ये ऑटोमेटिकली डेटाबेस इसको ये चीज़ प्रोवाइड करेगा, अपन मैनुअली यहाँ पे टाइप नहीं करेंगे। अब बाय डिफॉल्ट वो क्या देगा, तो यहाँ पे at the rate now function को अपन कॉल करेंगे, सॉरी नाउ फंक्शन को कॉल करेंगे एंड उस पर्टिकुलर नाउ से मतलब है उस पर्टिकुलर टाइम पे जो भी टाइम हो रहा होगा वो यहाँ पे आके सेव हो जाएगा। इन द सेम वे अपन यहाँ पे एक और क्रिएट करेंगे जो कि होगा अपडेटेड एट, ताकि अपने को ये भी याद रहे कि क्रिएट तो कर लिया था उसके बाद लास्ट टाइम वो अपडेट कब हुआ था। इन द सेम वे मैं इसको देता हूँ डेट टाइम एंड एक और स्पेस देके अब मैं यहाँ पे इस पोस्टग्रेस डेटाबेस को ये बता सकता हूँ कि जब भी पर्टिकुलर टाइम पे अपडेट हो तब उसका डेट टाइम आ जाए। ये अपन कर सकते हैं with the help of update at.
एट द रेट से। अब जैसे ही मैं इस चीज़ को डिफाइन करूँगा, जब भी ये अपडेट होगा, ये पर्टिकुलर रेस्टोरेंट मान लीजिए मैंने एक बार डिफाइन तो कर दिया, लेकिन मैं उसमें कुछ अपडेट करता हूँ, तो जब भी वो अपडेट होगा तो उसका पर्टिकुलर टाइम यहाँ पे आके इस कॉलम में सेव हो जाएगा। वेल ये दो कॉलम्स अपन ने इसलिए क्रिएट किए ताकि अपने को ये आइडिया रहे कि कब क्रिएट हुआ था, कब अपडेट हुआ था, इसका डेटा अपने को मिलता रहे। अपने को कुछ और tables भी यहाँ पे ऐड करने होंगे, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले ऐड करता हूँ स्लग, एंड अगेन स्लग भी अपना एक स्ट्रिंग होगा, तो मैं यहाँ पे पास करता हूँ स्ट्रिंग। अब एक और चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि स्लग हमेशा यूनिक रहेगा। लाइक मान लीजिए अपन एग्जांपल लेते हैं मैकडॉनल्ड्स का। मैकडॉनल्ड्स के बहुत सारी फ्रेंचाइजेज हैं और बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं, तो इस केस में अपन स्लग उसका मैकडॉनल्ड्स नहीं रख सकते। अपन क्या करेंगे, जिस मैकडॉनल्ड्स डैश जो भी उसकी लोकेशन है या जहाँ भी वो है वो डाल देंगे, like McDonald's dash Jaipur, McDonald's dash Delhi, ये जो भी उसका करंट लोकेशन है। तो डेटाबेस को ये कैसे बताएंगे कि ये ऑलवेज यूनिक रहेगा? वेल बहुत ही ईजी है, अपने को एट द रेट यूनिक को यूज़ करना है। मैं करता हूँ यूनिक, एंड now database इसको ऑलवेज यूनिक रहेगा। अगर सेम नाम सेम कोई स्लग अपन ने एंटर किया तो या तो वो अपने को एरर दे देगा या फिर उसको वापस से चेंज कर देगा। अब वो करता क्या है वो अपन लाइव वहाँ जाके देखेंगे ताकि अपने को और अच्छे से समझ आए। मेजरली अपने को जो जो कॉलम्स चाहिए वो क्रिएट हो गए। नाउ एक और कॉलम जो मैं यहाँ पे क्रिएट करना चाहूँगा वो है प्राइस। अब प्राइस अपन यहाँ पे स्ट्रिंग डिफाइन कर देते हैं। वेल, पर एक चीज़ है, लाइक प्राइस स्ट्रिंग भी हो सकती है, वेल अपन स्ट्रिंग में सेव कर सकते हैं, वो एक नंबर भी हो सकता है कि प्राइस लाइक दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये एक्सेट्रा जो भी उसकी प्राइस रहे। पर मैं नहीं चाहता कि उसको ना तो नंबर रखेंगे ना स्ट्रिंग रखेंगे। अपन यहाँ पे वो सिर्फ तीन चीज़ें डाल सकता है, या तो प्राइस हाई होगी, लो होगी या मीडियम होगी। तो अपने पास सिर्फ तीन ऑप्शन बनाने के लिए अपन एक एनम क्रिएट कर सकते हैं। अब एनम क्या होता है? Enum is a way to define options. Like मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ, सबसे बेस्ट चीज़ है करके दिखाना। तो मैं यहाँ बाहर आता हूँ एंड मैं यहाँ पे एक कीवर्ड यूज़ करता हूँ जो होगा एनम। जैसे ही मैं एनम कीवर्ड को यूज़ करूँगा, सबसे पहले मुझे यहाँ पे एनम का नाम देना होगा, तो मैं देता हूँ प्राइस। जैसे मैं ये क्रिएट करूँगा, अब मुझे यहाँ पे सिर्फ ऑप्शंस बताने हैं कि कितने तरह के ऑप्शंस पॉसिबल हैं। तो मैं चाहता हूँ सिर्फ तीन तरह के पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, या तो प्राइस चीप हो, या फिर रेगुलर हो, या फिर एक्सपेंसिव हो। बहुत ही ईजिली मैं यहाँ पे डिफाइन कर सकता हूँ कि या तो वो चीप हो, या फिर वो रेगुलर हो, या फिर वो एक्सपेंसिव हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे तीन ऑप्शन डिफाइन कर दिए। अब यूजर सिर्फ इन तीनों स्ट्रिंग्स में से एक ही स्ट्रिंग चूज कर सकता है, या तो वो चीप डाल सकता है, या रेगुलर, या प्राइस। तो मैं यहाँ पे प्राइस को कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पे टाइप डिफाइन कर देता हूँ उसका, टैब देके प्राइस। नाउ डेटाबेस को पता चल जाएगा कि जो प्राइस है वो सिर्फ एक स्ट्रिंग ही होगी, लेकिन सिर्फ तीन पॉसिबिलिटी है, या तो वो चीप, रेगुलर, एक्सपेंसिव में से ही एक डाल सकता है। वेल ऑफकोर्स अपन नहीं चाहते कि वो प्राइस के अंदर बनाना डाल दे, अपन चाहेंगे कि इन तीनों के अंदर से एक ही चीज़ डले। तो कुछ इस तरह से अपन एनम का भी यूज़ कर सकते हैं। वेल अपन चाहते तो आप स्ट्रिंग लगा सकते थे, पर मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि इस तरह से अपन एनम भी क्रिएट कर सकते हैं Prisma के अंदर।
तो चलिए अब कुछ इसी तरह से अपने बचे हुए tables को भी क्रिएट कर लेते हैं। मैं यहाँ पर सिंपल सा एंटर करता हूँ और मैं यहाँ पे वापस से मॉडल कीवर्ड का यूज़ करूँगा क्योंकि मुझे एक और टेबल बनानी है। मैं यहाँ पे कहता हूँ model and now model create हो गया। अगेन मुझे मॉडल का नाम देना है तो मैं दे देता हूँ items and here we go. अब यहाँ पर मुझे आईडी और नेम डिफाइन करने हैं, तो वो तो मैंने यहाँ पे भी कर रखे हैं, तो क्यों ना इन्हें कॉपी कर लें। ये मैंने इसे कॉपी कर लिया, मैं नीचे आता हूँ and paste. Now very easily हमने आईडी डिफाइन कर दी जो कि अगेन एक इंटीजर होगा। यहाँ पे डिफाइन कर दी कि वो हर बार यूनिक होगा और वो प्राइमरी की है। एंड यहाँ पे बाय डिफॉल्ट से अपन ने उसको बता दिया कि डिफॉल्टली डेटाबेस को ये डिफाइन करना है, यानी ऑटो इंक्रीमेंट रहेगा। ऑलराइट, नेम में अपन एज अ स्ट्रिंग ले लिए। इन द सेम वे चलिए और यहाँ पे कॉलम्स क्रिएट कर लेते हैं। मुझे यहाँ पे चाहिए होगा इसकी प्राइस, तो अगेन अब इसकी प्राइस मुझे आप ना तो मुझे चीप एक्सपेंसिव रेगुलर में से एक रखनी, मुझे इसकी सिंपल सी प्राइस देनी है, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ स्ट्रिंग। अब वेल आप क्वेश्चन कर सकते हैं कि यार आप, आप नंबर भी तो प्रोवाइड कर सकते हैं। वेल हाँ, ऑफकोर्स पर नंबर प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन जब अपन नंबर टाइप देते हैं तो उसके ऊपर अपने को न्यूमेरिक्स में जितने भी फंक्शंस होते हैं वो सब आ जाते हैं। लाइक अगर अपन जावास्क्रिप्ट के अंदर किसी टाइप, किसी वेरिएबल का टाइप नंबर रख देते हैं तो उसके साथ अपने को कई अर्थमेटिक ऑपरेशंस करने की परमिशन मिल जाती है। लाइक अगर मैंने किसी वेरिएबल के अंदर फाइव रख दिया, मैं एक एग्जांपल ही देता हूँ, है ना, हालांकि ये चीज़ गलत है यहाँ पे, पर मैं जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ। Let a is equals to five, तो अब इस ए के साथ मैं प्लस कर सकता हूँ, माइनस कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ। लेकिन अगर मैं इसे ऐसा स्ट्रिंग पास कर दूँ तो अब मैं इस पर कुछ भी अर्थमेटिक नहीं लगा सकता। ये सिंपल एक स्ट्रिंग है जो रिप्रेजेंट करने वाली है। इन द सेम वे मैं यहाँ पे प्राइस को स्ट्रिंग रख रहा हूँ क्योंकि मैं सिंपल से इसे रिप्रेजेंट करने वाला हूँ, मैं कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशंस पे करने नहीं वाला। सो दैट्स इट. अब दो कॉलम्स और जो कि हर में अपन क्रिएट करेंगे वो है क्रिएटेड एंड अपडेटेड एंड, दोनों को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एंड सिंपली यहाँ आके पेस्ट कर देता हूँ। तो अब पर्टिकुलर आइटम कब क्रिएट हो रहा है, कब अपडेट हो रहा है, इसका भी अपने को यहाँ पे ध्यान रहेगा। ओके, तो अब मुझे क्या करना है कि इन आइटम्स को लिंक करना है रेस्टोरेंट से, ताकि हर रेस्टोरेंट के पास अपना अपना एक आइटम हो। वेल, मैं यहाँ से ऐसा हटा देता हूँ क्योंकि पर्टिकुलर एक आइटम के लिए टेबल बना रहे हैं। ऑलराइट, सो अब मैं चाहता हूँ कि मैं इस आइटम को रिलेट करूँ रेस्टोरेंट से, ताकि यहाँ पे रिलेशन स्टैब्लिश हो जाए एंड जब मैं रेस्टोरेंट को क्वेरी करूँ तो रेस्टोरेंट के पास जितने आइटम्स हैं वो भी मुझे मिल जाए। तो अपन लिंक कैसे क्रिएट कर सकते हैं? वेल, जैसा अपन ने ट्यूटोरियल के अंदर अभी देखा था, सिंपल से अपन यहाँ पे आते हैं आइटम के अंदर। वेल आइटम के अंदर नहीं, अपन आते हैं यहाँ पे रेस्टोरेंट के अंदर। एंड रेस्टोरेंट के अंदर कहाँ मिस्टेक कर रहा हूँ यार, ऑलराइट यार, तो हाँ मुझे जस्ट अभी रिमेंबर आया, सॉरी मैं भूल गया था। तो आइटम्स के अंदर अपने को यहाँ पे रेस्टोरेंट आईडी क्रिएट करनी है और उस रेस्टोरेंट आईडी के अंदर मुझे डिफाइन करना है कि इस पर्टिकुलर रेस्टोरेंट की आईडी क्या होगी। याद है ना यहाँ पे अपन ने आइटम्स नाम के जो टेबल के अंदर रेस्टोरेंट आईडी नाम का कॉलम क्रिएट किया था एंड उसको रेफरेंस दे दिया था इस आईडी से। तो चलिए अब वो यहीं पे करते हैं। इन द सेम वे मैं यहाँ पे एक नया नया कॉलम क्रिएट करता हूँ जो कि होगी रेस्टोरेंट आईडी, और वो होगा, मैं यहाँ पे टैब दबाता हूँ इंट, ऑफकोर्स क्योंकि यहाँ पे जो आईडी है वो एक इंटीजर है, तो अगर मैं इस आईडी को यहाँ पे लूँगा तो उसका भी इंट होना ज़रूरी है। वेल बाय डिफॉल्ट अपन ये डिफाइन तो कर दिया, लेकिन Prisma को अभी भी नहीं पता चलेगा कि ये रेस्टोरेंट आईडी जो है उसके अंदर जो वैल्यू आएगी वो रिलेशन स्टैब्लिश कर रही है इसके साथ। तो अपने को Prisma को ये समझाना होगा कि भाई हम यहाँ पे रिलेशन को स्टैब्लिश कर रहे हैं। तो अपन क्या करेंगे, एक और यहाँ पे कॉलम क्रिएट करेंगे। वेल ऑफकोर्स यहाँ पे ये कॉलम क्रिएट नहीं होगा, बस Prisma को समझ आ जाएगा कि ये जो है एक्चुअली में एक रिलेशन है। तो इसके लिए मुझे यहाँ पे इसका एक नाम देना होगा, जो कि मैं कर देता हूँ रेस्टोरेंट। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैंने यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक्स कर दी। नाउ अब मैंने यहाँ पे ठीक कर दी। अगेन एक चीज़ आपको यहाँ ध्यान रखनी है कि आप स्पेलिंग मिस्टेक्स कम करें, क्योंकि ये डेटा है। अगर डेटा में अपन ने स्पेलिंग मिस्टेक्स की तो अपने को काफ़ी एरर्स दे सकता है। तो मैं यहाँ पे रेस्टोरेंट के आगे टैब लगा के यहाँ पे रिलेशनशिप स्टैब्लिश करने के लिए इसे टाइप देता हूँ रेस्टोरेंट का। तो मैं यहाँ से इसे कॉपी करता हूँ एंड अगेन यहाँ आके इसे टाइप दे देता हूँ। नाउ यार मैंने टाइप तो डिफाइन कर दिया, अब मेरे को रिलेशन डिफाइन करना है। तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा रिलेशन कीवर्ड का। जैसे मैं इसे यूज़ करूँगा, अब मुझे इस रिलेशन के अंदर डिफाइन करना है कि मैं किस चीज़ को किस चीज़ से रिलेट कर रहा हूँ। अगेन मैं वापस से बोलता हूँ, किस चीज़ को मैं किस चीज़ से रिलेट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जैसे मैं कंट्रोल स्पेस दबाऊंगा, मैं यहाँ पे दो वैल्यूज डाल सकता हूँ, फील्ड एंड रेफरेंस। तो मैं यहाँ पे डालता हूँ, सबसे पहले डालता हूँ फील्ड्स। जैसे मैं फील्ड्स डालूंगा विद हेल्प ऑफ टाइपस्क्रिप्ट, अपने को फील्ड्स में एक एरे डालना है। इस एरे के अंदर क्या डालना है, इस एरे के अंदर हमें वो कॉलम्स डालने हैं जो कि रेफरेंस करने वाले हैं। तो रेफरेंस कौन करेगा यहाँ पे, रेस्टोरेंट आईडी। मैं इसे कॉपी करता हूँ, यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। Now Prisma को पता चल गया कि ये जो कॉलम है ये किसी ना किसी को रेफरेंस कर रहा है। अब किसको रेफरेंस कर रहा है वो भी डिफाइन कर देते हैं। यहाँ पे आके मैं कॉमा लगाता हूँ एंड रेफरेंस का यूज करता हूँ। अगेन रेफरेंस भी होगा एक आईडी, तो मैं इसे यहाँ से कर देता हूँ ताकि आप लोग देख सके। रेफरेंस भी मेरे पास एक एरे आ गया। अब मुझे रेफरेंस में डिफाइन करना है कि रेस्टोरेंट आईडी किससे जाके रेफरेंस क्रिएट कर रहा है। तो मैं यहाँ से बता देता हूँ कि भाई रेस्टोरेंट आईडी क्रिएट कर रहा है रेस्टोरेंट की आईडी से। मैंने इसको पास कर दिया। नाउ अब अपने को एक रेस्टोरेंट Prisma समझ गया है कि एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश करना है, और वो रिलेशनशिप ये होगा कि रेस्टोरेंट आईडी फील्ड जाके रेस्टोरेंट से रिलेशन, रेस्टोरेंट की जो आईडी है उससे रिलेशनशिप स्टैब्लिश करेगा। बट स्टिल ये यहाँ पे रेड हो रहा है, कुछ एरर्स दे रहा है। वो इसलिए दे रहा है क्योंकि अपन ने आइटम टेबल के अंदर तो रिलेशनशिप स्टैब्लिश डिफाइन कर दिया, लेकिन अपन ने रेस्टोरेंट टेबल के अंदर अभी भी नहीं बताया कि ऐसा कोई रिलेशन अपने पास होने भी वाला है। तो मैं यहाँ क्या करता हूँ कि यहाँ पर आइटम्स नाम का एक कॉलम बनाता हूँ और उसके अंदर मैं वैल्यू दूंगा आइटम के एरे की। अब देखिए एरर चला गया और रिलेशनशिप भी स्टैब्लिश हो गया। वेल इस चीज़ को मैं थोड़ा सा और समझाता हूँ। देखिए मैंने रेस्टोरेंट आईडी नाम का एक कॉलम क्रिएट किया जिसमें वैल्यू दी इंटीजर। ऑलराइट, अब वैल्यू तो क्रिएट हो गई, लेकिन Prisma को नहीं पता कि ऐसा कोई रिलेशन भी होने वाला है। तो मैंने रेस्टोरेंट नाम का एक कॉलम क्रिएट किया। अब एक्चुअली में ये कॉलम डेटाबेस के अंदर क्रिएट होगा नहीं, लेकिन अब Prisma को पता चल गया कि ऐसा कोई रिलेशन होने वाला है, तो वो अपने रिलेशनशिप क्रिएट कर देगा। मैंने डिफाइन किया कि मैं रेस्टोरेंट टेबल के साथ रिलेशन रखने वाला हूँ, जिसमें से मेरी जो फील्ड है, आइटम के अंदर की जो फील्ड है, उसमें से ये पर्टिकुलर कॉलम रेस्टोरेंट टेबल के आईडी कॉलम के साथ रेफरेंस होगा। तो इसके अंदर वैल्यू आएगी जो भी वैल्यू यहाँ होगी। तो कुछ इस तरह से अपने रेफरेंस डिवाइड कर दिया ताकि अपने को मैनुअली ना डिफाइन करना पड़े। अरे हाँ, अपन एक चीज़ को तो भूल ही गए, मैं इमेजेस लगाना तो भूल ही गया। तो मेन इमेजेस के नीचे मैं यहाँ पे दे देता हूँ इमेजेस एंड अगेन मैं यहाँ पे टैब प्रेस करता हूँ एंड इसको डिफाइन कर देता हूँ कि स्ट्रिंग्स का एरे होगा, जैसे अपन टाइपस्क्रिप्ट में डिफाइन करते हैं। अगर आपको टाइपस्क्रिप्ट नहीं आती तो चलिए अपन आगे वीडियोस में सीखेंगे, बट स्टिल आप ये देख लीजिए स्ट्रिंग होगी एंड उसका कुछ एरे होगा। ना मोस्टली अपन अपने डेटा टाइप को डिफाइन कर ही चुके हैं, बस दो और बचे उनको क्रिएट कर लेते हैं। इन द सेम वे मैं आता हूँ, क्रिएट करता हूँ एक मॉडल फॉर लोकेशन। मैंने अभी किया लोकेशन एंड मैं यहाँ पे सबसे पहले आईडी एंड स्ट्रिंग तो सेम रहेगी, तो मैं यहाँ पे आता हूँ, जो अपने पास आईडी एंड नेम है उनको कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, इसके अंदर पेस्ट कर देता हूँ। Now location के आईडी एंड नेम आ गए। क्रिएटेड एंड अपडेटेड एट भी अपने को यहाँ पे चाहिए ताकि अपन उसको डेटा को पता रहे कहाँ कब हो रहा है। नाउ अब लोकेशन क्रिएट हो गया। अब अब अपने को रिलेशनशिप स्टैब्लिश करना है लोकेशन और रेस्टोरेंट के अंदर। वेल, एक चीज़ बड़ी ध्यान से सुनने वाली है, इसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, मैं बड़ी स्क्रीन में ले लेता हूँ ताकि आपको समझ आए। वेल, देखिए, अपन ने आइटम क्रिएट किया था रेस्टोरेंट के लिए। अब देखिए, एक पर्टिकुलर आइटम सिर्फ एक ही रेस्टोरेंट में हो सकता है, ठीक है, वो आइटम किसी और रेस्टोरेंट के अंदर नहीं हो सकता क्योंकि यह है वन टू मैनी रिलेशनशिप। लेकिन एक रेस्टोरेंट के अंदर बहुत सारे आइटम्स हो सकते हैं, तो ये है वन टू मैनी रिलेशनशिप कि one restaurant have many items but one item have only one restaurant. तो यहाँ पर one to many relationship establish करते टाइम अपन ने जो वन है, ये तो आइटम्स तो वन है एंड रेस्टोरेंट मैनी है यहाँ पे, तो अपन ने क्या किया, आइटम के अंदर रिलेशनशिप को स्टैब्लिश किया। इन द सेम वे एक लोकेशन के पास बहुत सारे रेस्टोरेंट हो सकते हैं, लेकिन एक रेस्टोरेंट सिर्फ और सिर्फ एक ही लोकेशन पे हो सकता है। तो अब अपने को रिलेशनशिप स्टैब्लिश करनी होगी इस रेस्टोरेंट के अंदर। जैसे सिर्फ एक आइटम एक रेस्टोरेंट के पास हो सकता है, उसी तरह से एक रेस्टोरेंट सिर्फ एक लोकेशन पे हो सकता है। तो अब अपने को यहाँ रिलेशनशिप स्टैब्लिश करनी है। तो चलिए करते हैं, बहुत ही ईजी है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ location ID and of course ये होने वाली है एक इंटीजर। वाई? क्योंकि ये जिस चीज़ को रेफरेंस कर रहा है वो होगी लोकेशन की आईडी एंड वो तो इंटीजर ही है। ऑलराइट, सो मैं इसे थोड़ा यहाँ से कम कर देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ आए। ऑलराइट, सो यहाँ पे लोकेशन आईडी जो होगी वो होगी एक इंटीजर वैल्यू। अब मुझे रिलेशनशिप स्टैब्लिश करना है तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ लोकेशन एंड ये होगा, इसका टाइप होगा लोकेशन। ऑफकोर्स मुझे रिलेशनशिप स्टैब्लिश करनी है at the rate relation and इस रिलेशन के अंदर ये फील्ड होगी एंड ये रेफरेंस होगा। तो मैं यहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ फील्ड, फील्ड के जो एरे है उसके अंदर मुझे लोकेशन आईडी डालनी है, ये लीजिए मैंने डाल दी। नेक्स्ट मुझे रेफरेंस डालना है, ये रेफरेंस लिया एंड किस चीज़ से रेफर करेगा, लोकेशन की आईडी से। कॉपी किया, डाल दिया, देखिए रेफरेंस क्रिएट हो गया। नाउ अब मुझे लोकेशंस को बताना होगा कि भाई एक लोकेशन के अंदर बहुत सारे रेस्टोरेंट हो सकते हैं।
वेल, ये भी आसान है, मैं यहाँ पे करता हूँ रेस्टोरेंट्स एंड इसका टाइप देता हूँ रेस्टोरेंट का एरे। सो now location को पता चल गया कि मेरे पास बहुत सारे रेस्टोरेंट हो सकते हैं एंड रेस्टोरेंट को पता चल गया कि यहाँ पे जो लोकेशन आईडी है वो रेफरेंस करेगी लोकेशन को। ऑलराइट, सो ये सब जब अपन प्रोडक्शन पे देखेंगे तो बहुत अच्छे समझ आएगा। करेंटली ट्राई कीजिए समझने का, इतना हार्ड नहीं है, बहुत ही ईजी है। देखिए अपन किस तरह से बस फील्ड्स एंड रेफरेंस यूज करके बड़ी ईजिली रिलेशनशिप स्टैब्लिश कर दी। नाउ चलिए बस अपन फिनिश करने वाले हैं। एक और मॉडल मैं क्रिएट कर लेता हूँ रीजन के लिए, तो मैं इसको जस्ट कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि मॉडल तो अपने को सेम ही चाहिए। मैं यहाँ आके इसे पेस्ट कर देता हूँ, ये मैंने पेस्ट कर दिया। लोकेशन की जगह अपने पास इस बार होगा रीजन, कि वो पर्टिकुलर जो रेस्टोरेंट है वो कहाँ को बिलोंग करता है। नाउ ये तो क्रिएट हो गया। अब अपने, अपने को बस इस सिंपल से रीजन के लिए भी एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश करनी है। इन द सेम वे मैं आ गया मॉडल के अंदर एंड मॉडल रेस्टोरेंट के अंदर जैसे अपन ने ये क्रिएट किया था, इन द सेम वे मैं ऐसे करता हूँ कॉपी एंड यहीं पेस्ट कर देता हूँ। नाउ लोकेशन आईडी की जगह ये हो जाएगा रीजन आईडी, तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ R E G I O N region, इसे यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ। लोकेशन की जगह रीजन हो जाएगा एंड लोकेशन की जगह वापस से रीजन हो जाएगा क्योंकि अपने को इसे रीजन टेबल से कनेक्ट करना है। फील्ड में वापस से लोकेशन आईडी की जगह ये हो जाएगा रीजन आईडी एंड या दैट्स इट। अब जो रीजन आईडी है वो कनेक्ट हो चुकी है रीजन टेबल से। सो या दैट्स इट। कुछ इस तरह से अपने रेस्टोरेंट की टेबल क्रिएट कर ली, उसका सारा डेटा डिफाइन कर दिया एंड रिलेशनशिप को स्टैब्लिश कर दिया, चाहे वो आइटम्स का हो या लोकेशंस का हो। नाउ यहाँ पर अपन ने अपना मॉडल तो डिफाइन कर लिया कि रेस्टोरेंट की टेबल कैसे दिखने वाली है या फिर आइटम्स कैसे दिखने वाले हैं, लोकेशन एंड रीजन सब कुछ अपन ने डिफाइन कर लिया। पर अब अपन इन Prisma के जो चेंजेस किए हैं इनको अपन अपने लाइव अपने डेटाबेस पे देखना चाहेंगे कि वहाँ ये सारे टेबल्स एंड कॉलम्स कैसे क्रिएट होते हैं। तो अपन क्या करेंगे, Prisma को कहेंगे कि ये सारे जो मैंने डिफाइन किया स्ट्रक्चर ये जाके मेरे डेटाबेस पे क्रिएट कर दो। तो मैं ओपन करूंगा मेरा टर्मिनल, तो यहाँ मैंने ओपन कर लिया टर्मिनल। इसे मैं सर्वर को थोड़ी देर के लिए बंद करता हूँ एंड यहाँ पर मैं एक कमांड डालूंगा, वो होगा N P X Prisma D B push. Prisma क्या करेगा कि जो डेटाबेस है उस पर इन चेंजेस को पुश कर देगा एंड सारी चीज़ें क्रिएट कर देगा। तो मैं इसको करूंगा hit enter and now wait for it. ये अपने लिए क्या करेगा कि जो भी अपन ने ये कोड लिखा है ना यहाँ पे, मैंने आपसे कहा था कि अपन एसक्यूएल लिखने की जरूरत नहीं है, ये बहुत ही जावास्क्रिप्ट फ्रेंडली है। अच्छा एक चीज़ और, आप चाहो तो इसे फॉर्मेट कर लेना है ऐसे ऐसे फॉर्मेटेड ही वैसे ये। अब ये पूरे स्ट्रक्चर को ये क्रिएट कर देगा अपने डेटाबेस के ऊपर। तो चलते हैं वापस टर्मिनल में एंड कुछ इशू आ गया। ओ सॉरी, एक्चुअली वो फाइल जब अपलोड हो रही थी उसी टाइम पे अपने फॉर्मेट कर दिया था ना, तो फाइल में तो चेंजेस आ गए थे। वेल कोई बात नहीं, मैं इस कमांड को वापस से एंटर कर लेता हूँ ताकि ये उसको पब्लिश कर दें। लेट्स वेट फॉर इट। देखिए इसने एनवायरनमेंट वेरिएबल्स को ऐसे लोड कर लिया है एंड अब उन सारे स्कीमास को क्रिएट करके पुश कर देगा। देन वेट फॉर इट। ये देखिए डेटाबेस को सिंक कर रहा है एंड टेबल्स को क्रिएट कर रहा है एंड या here we go. देखिए सारे पैकेजेस वहाँ पे अपलोड हो गए। तो सीधा जल्दी से चलते हैं अपने सुपरबेस के अंदर एंड यहाँ पे मैं अपने ओपन टेबल को खोल लेता हूँ एंड यहाँ पे देखते हैं क्या डेटाबेस में चेंजेस आए। वेल, ये लोड हो रहा है, डेटा नाउ शोइंग। देखिए डेटाबेस में कुछ रिक्वेस्ट हुई, तो चलते हैं सीधा अपन डेटाबेस के पास। डेटाबेस, डेटाबेस, ये आ गए डेटाबेस के अंदर।
तो यहाँ से सीधा चलते हैं अपन टेबल एडिटर के अंदर एंड यहाँ पर देखिए कि अपने पास चार टेबल्स क्रिएट हो गई हैं for items, location, region and restaurant. यहाँ पे मैं रेस्टोरेंट पे क्लिक करूँ देन आप लोग देख सकते हैं कि जो कॉलम अपन ने डिफाइन किए थे वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे। सो इट्स लोडिंग हो रहा है, देखिए यहाँ पे क्रिएट हो गया, चाहे वो नेम हो, मेन इमेज हो, इमेजेस हो। इमेजेस का यहाँ पे देखिए, इमेजेस का टेक्स्ट डिस्क्रिप्ट यहाँ पे एरे आ गया है, डिस्क्रिप्शन इज अ टेक्स्ट आ गया है, open time, close time, slug and देखिए लोकेशन एंड रीजन के लिए अपन ने जो लिंक्स बनाए थे वो यहाँ पे एज अ लिंक भी आ गए हैं, जिसमें अपन ने डिफाइन यहाँ पे देखिए रिलेशन भी क्रिएट हो गया है कि जो लोकेशन की आईडी है वो पब्लिक डॉट लोकेशन आईडी से जाके रेफरेंस होने वाली है। तो इस तरह से अपन ने देखिए कितनी आसानी से यहाँ पे टेबल्स क्रिएट कर लिए। अब बस अपने को इस टेबल्स के अंदर डेटा डालना है एंड अपन अपने Prisma की हेल्प से इंटेलिजेंस के साथ अपना सारा काम क्रड ऑपरेशंस कर पाएंगे। तो अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखते हैं कि किस तरह से अपन यहाँ पे डेटा डालेंगे एंड उन डेटा के साथ अपन अपनी नेक्स्ट इस एप्लीकेशन के अंदर ऑपरेशंस करेंगे, उस डेटा को लेके आएंगे।